दोस्तों मेरा नाम है अनुज और आज हम लोग जानेंगे एक स्पेसिफिक कोश्चन और क्रेटीन मोनो हाइड्रेट अपने एक स्पेसिफिक कोश्चन और करेंगे इस वीडियो में पने रहे हैं मेरे साथ वेल्कम बैग गाइस पूरा का पूरा ट्रेटिंग का वीडियो है कवर नहीं करों कि क्या उसके बेनेफिट होते हैं किस तरीकिस यूज करना है अगर आपको इस सब को जाने तो अब जो आपके सामने आई बाटन आ रहे हैं उसको आप कलेकर करके इस वीडियो को देखने के बाद उसे क्लिक कर लेना पूरा पूरा आप चेक कर लेना कि क्या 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 बेनेफिट होते हैं क्या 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 किस तरीकिसा आपको लोडिंग करनी है नहीं करनी है आज हम गया बात कर रहे हैं सरफ किस बारे में कि क्या कुछ न्यूट्रियन टाइमिंग का फरक होता ह विद रिस्पेक्ट टो क्रेटिन मोनो हाइड्रेट जैने कि आप क्रेटिन को किसी भी समय कंस्यूम करें उसके रिजल्ट से हम आएंगे ऐसा नहीं है आपने अगर मेरा वीडियो भी देखा हो तो मैंने इसा बताया था कि येस रिजल्ट आपको देखने को मिलते हैं लेकिन एक चीज़ होती है रिजल्ट और एक चीज़ होती है ऑप्टिमम रिजल्ट सो रिजल्ट और ऑप्टिमम रिजल्ट में फरक होता है तो आप अगर क्रेटिन को सुबा उठकर रात को सोते समय दुपहर शाम कभी भी यूज़ करेंगे येस क्रेटिन विल गिभी रिजल्ट वो आपको strength बढ़ाने में, वो आपको hypertrophy में, muscle mass gain करने में थोड़ा बहुत help कर देगा लेकिन जम लोग बात कर रहें, एक optimum use की, एक ऐसी nutrient timing की, जिससे की वो आपको optimum आपको फायदा दे पाए वो थे guys post workout, ओ guys यह ऐसा नहीं है कि मैं सरी बोल रहा है तो आप मेरी बात पर यकीन करने, this is, this has improved in research and science as well आपके सामने जो मैं आप study read करूँगा, आप description में जागे उसके links check कर सकते हैं, that has improved in studies कि आप अगर post workout, creatine consumption करते हैं, तो उसका जादा benefit मिलता है, बजाए इसके कि आप उसे pre workout या फिर किसी और timing में आप उसे use करते हैं मैं आपके सामने read करूँगा, सिर्फ conclusion, because बहुत लंबी study है, मैं आगर सारा read करने बैटूँगा, तो बहुत लंबा वीडियो बन जाग और आप बोर हो जाओगे, लेकिन आपको जाकर इसा एक बार check कर सकते हैं, ये guys बहुत relevant study है, क्यों, क्योंकि ये कोई normal, ऐसा नहीं है क कोई sedentary lifestyle लोग थे, और उनके ओपर study गरी गई, people who were recreational bodybuilders, जिन्होंने 5 gram supplementation लिया, यानि की, दो गुरुप में उनको divide करागे, recreational bodybuilders को, कुछ लोगों ने 5 gram kretin लिया, अपने workout से पहले, और second group ने 5 gram kretin लिया, workout करने के बाद, so उसका conclusion के निकलता है, वो हम लोग जान लेत यह कहता है, it appears that consuming kretin immediately post-workout is superior to pre-workout with respect to body composition and strength, यानि कि आप अगर body composition और strength की बात कर रहे हैं, तो आपको ज़्यादा benefit कब मिलेगा, जब आप kretin का consumption करेंगे, अपने post-workout में ना कि pre-workout में, यह बहुत specific study है, जिसमें कि सिर्फ यह चेक करा है, कि आप अगर kretin pre-workout use करता है या फिर आप kretin post-workout use करते हैं, तो आपको ज़्यादा benefit with respect to strength, with respect to muscle mass, आपको ज़्यादा benefit, कब देखने को मिलता है, कब मिला आपके post-workout consumption, इसके अगरा है जो अकसे रहे कहा जाता है कि kretin के timing का कोई effect नहीं होता है, वो generally ऐसे studies के basis पर का जाता है, जो कि untrained individual के उपर जो effect देखेगे, kretin supplementation के, उसके उपर एचीज कहीं जाती है, तो क्या वो study relevant है, in this case, मुझे ने लगता कहीं से कहीं तक भी है, because आप में से जातर लोग, they are either consuming kretin monohydrate from some specific time, they do not belong to that certain group of people, यानि की 50% उनकी age नहीं है, उस study का भी अपना एक relevance है, अभी मैं इसके बाद एक वी चैक करना है, कि उस study से क्या आप सीख सकते है, क्या outcome निकल कर आया, फिलार हम बात कर रहे है, सरिफ kretin के timing effect की, yes, बहुत relevant study है, जो कि pinpoint ये बताती है, कि आप अगा kretin को pre-workout use करते है, या फिर post-workout use करते है, तो ज़्यादे benefit आपको मिलता है, उसे post-workout consume करने में, ज़्या इस वीडियो विद देम, अगर इंस्टेग्राम के ऊपस्टोरी लगा तो कि तुस जानल को थोड़ा सो सपोर्ट मिल जाएगो, और आपके लिए ऐसे वीडियो और बनाते रहेंगे, guys, keep supporting, keep loving, मैं आप सी मिलूंगा फिर किसी वीडियो में, please do not forget to connect with me on Instagram, cheers. झाल